जय श्री महाकाल सर का क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है एंड I know काफ़ी लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन है। कह रहे हैं कि भाई lumpsum का टाइम कब आएगा, अपॉर्चुनिटी कब बनेगी, इनके पास अभी कुछ पैसे हैं और ये थोड़ा पैसा और डालना चाहते हैं। तो एक आंसर मैं देना चाहूँगा और मैं प्रैक्टिकल एक रियल आंसर दिखाता हूँ। काफ़ी देर से मैं बोल रहा हूँ लेकिन मैं आपको रियलिटी में निफ्टी फिफ्टी में सेम चीज़ करके दिखाता हूँ। सो मैंने निफ्टी फिफ्टी खोला हुआ है और यहाँ पे ना एक बुल रन का साइन देखते हैं कि आपको कैसी चीज़ें दिखती हैं। अगर आप इस वाले जोन के अंदर देखोगे तो यहाँ से एक अच्छी खासी रैली आई थी, ठीक है। अब लोग यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहेंगे, लोग बोलेंगे कि भाई यहाँ पे जो मेरा पैसा है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनेगा, लेकिन उसके बाद क्या दिखा आपको? आपको एक डाउन साइड दिखा, फिर एक अच्छी खासी रैली दिखी। अब लोग इस वाले जोन के अंदर पैसा नहीं डालते क्योंकि वहाँ पे पैसा नहीं होता, क्योंकि वो अपॉर्चुनिटी फंड नहीं क्रिएट करते। फिर एक अच्छी रैली दिखती है, उसके बाद वापस से कंसोलिडेशन आती है, फिर एक अच्छी रैली दिखती है और वापस से फिर क्रैश आता है। ये तो 2020 का, तो इसको हम अवॉइड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मार्केट ट्रेंड को और पीछे पीछे से लेके जाओगे तो एक अच्छी खासी रैली आई, फिर एक कंसोलिडेशन आया, उसके बाद वापस से रैली आई। अब आगे की चीज़ और देखते हैं। 2020 में कुछ ऐसा हुआ कि हमारी जो दुनिया थी वो पूरी तरीके से बदल गई और जो इंडियन गवर्नमेंट है उसने बोला भाई लिक्विडिटी इंजेक्ट करो, दबा करके पैसा डालो मार्केट के अंदर। तो मार्केट ने एक शार्प रिकवरी दिखाई। शार्प रिकवरी के पीछे रीजन क्या था? क्योंकि जो शार्प हमारा जो आया था डाउनफॉल भी आया था। अब शार्प शार्प रिकवरी के अंदर लोगों ने यहाँ पे पैसा नहीं डाला या यहाँ पे पैसा नहीं डाला क्योंकि उनको एक रेजिस्टेंट दिख रहा था। अब क्या हुआ, जैसे रेजिस्टेंट टूट गया यहाँ पे लोगों ने बोला भाई मेरे को पैसा डालना है। अब लोगों ने पैसा डाला और उसके बाद कुछ टाइम तक डाउनफॉल दिखा, उसके बाद एक अच्छी खासी रिकवरी आई। अब प्रॉब्लम क्या है एक नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर की, मैं आपकी बात नहीं कर रहा सर, मैं नॉर्मली हर किसी की कर रहा हूँ इंक्लूडिंग मी। प्रॉब्लम क्या है कि जब उसको ये वाला जोन दिखता है ना भागने वाला, वो तब पैसा नहीं डाल रहा, उसको ये दिख रहा है। अब सेम चीज आप देखो उसका दो साल तक क्या हुआ है, दो साल तक आपको कंसोलिडेशन देखने को मिला है मार्केट के अंदर। मार्केट को किसी ने इस लेवल पे खरीदा होगा अठारह हजार के आसपास, तो मार्केट ने कितने बार दो से तीन साल में एक या दो बार इसको टच किया है। अब लोग यहाँ पर नहीं खरीदना चाहते, हमें साफ-साफ दिख रहा है कि एक सपोर्ट लाइन बनती है, लोग यहाँ नहीं खरीदेंगे। अब सेम क्वेश्चन मेरे पास दोबारा आ रहा है कि भाई कहाँ खरीदें मार्केट के अंदर, क्या करें मार्केट में, मार्केट तो भाग चुकी है। मेरे भाई 21,500 तक मार्केट भागेगी, इसके बारे में हमने पहले ही डिस्कस किया था। ऐसा कुछ नहीं कि हमने प्रेडिक्शन की थी कोई एस्ट्रोलॉजी में, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। सिंपल सा ट्रेंड था भाई, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बनती है, एक सपोर्ट लाइन बनती है, सेम चीज उठा करके हमने यहाँ करी थी। तो एक्सपेक्टेशन था कि भाई इक्कीस हजार पाँच सौ तक मार्केट जाएगी बहुत ही जल्दी, और इक्कीस हजार चार सौ पे अभी दिख रही है, अगर इसी तरीके से पहुँचती रही इक्कीस हजार पाँच सौ तक चली जाएगी। तो ये नॉर्मल एक टारगेट है जो कि हमने देखा था भाई, डिप पकड़ा और डिप उठा करके देख लिया, तो इक्कीस हजार पाँच सौ एक मेजर टारगेट आपको देखने को मिलने वाला है आज की मार्केट की कंडीशन से, क्योंकि डिप इतना था तो नॉर्मली यहाँ पे ऊपर तक जाती है। टेक्निकल वे में मैं नहीं जा रहा बिकॉज एक नॉर्मल लेमैन को समझ आना चाहिए। तो अब क्या करना चाहिए मार्केट में, कब हमें इन्वेस्ट करना चाहिए? देखो सबसे पहले जब आप बात आती है lumpsum की, तो सबसे पहली चीज़ आती है कि भाई कितने समय के लिए इन्वेस्ट करना है। अगर आपको 2 से 3 साल के लिए इन्वेस्ट करना है तो कर दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसलिए फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि 2 से 3 साल में अगर आप यहाँ पे खरीदते हो और मार्केट बुल रन में है, इंटरेस्ट रेट कट आने वाला है, सबको पता है, तो यहाँ से मार्केट और ऊपर जाएगी, इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई है। मार्केट कैसे जाएगी ऊपर? ऐसे जाएगी? नहीं, मार्केट ऐसे नहीं जाएगी। मार्केट यहाँ जाएगी, फिर करेक्ट करेगी, फिर ऐसे जाएगी, फिर करेक्ट करेगी, फिर ऐसे जाएगी, फिर करेक्ट करेगी और फिर ऐसे जाएगी। तो जो मार्केट है वो आपको अपॉर्चुनिटी देगी दोबारा एंट्री लेने की, लेकिन वो आप पे डिपेंड करता है आप किस जोन में खरीदोगे। आप ऊपर वाले जोन में खरीदोगे आपका रिटर्न कम बनेंगे, आप नीचे वाले जोन में खरीदोगे आपके रिटर्न ज़्यादा बनेंगे। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि अगर मार्केट चली गई तो क्या मैं फोमो में आ जाऊँ, मैं यहाँ से कोई ऐसी चीज़ है जो छूट गई है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मार्केट दोबारा घुसने का टाइम देती है, तो मार्केट जब नीचे आएगी तब आप lumpsum कर सकते हो। मैक्सिमम 3 से 5% तक का बेनिफिट आपको देखने को मिलता है जब मार्केट वापस से रिकवरी करती है, बिकॉज नॉर्मल करेक्शन है, इतना मार्केट में होगा। क्या मार्केट अब इस लेवल पे भागती चली जाएगी, रुकेगी नहीं? डेफिनेटली ऐसा नहीं होगा, मार्केट रुकेगी, मार्केट वापस नीचे आएगी, तो आप वहां पर डाल सकते हो। लेकिन अब lumpsum करना नहीं है भाई, मेरे से ठहरा नहीं जा रहा। काफी लोगों का कमेंट है कि lumpsum करना है, lumpsum करना है, कब करूं? तो मेरे भाई अगर आपको lumpsum करना है कर दो, पता है। अब बोलेंगे भाई कभी आप कहते हो करो, कभी कहते हो मत करो, कभी कहते हो करो, कभी नहीं कहते हो नहीं करो। देखो वापस से चार्ट पे लेके चलता हूँ आपको। एक सिंपल चीज किसी भी बुल रन की, जब मार्केट ऊपर जा रही है और आपने lumpsum यहाँ इन्वेस्ट कर दिया है, तब आपको छोटे टाइम के लिए ना करीबन करीबन 3 से हो सकता है 6 महीने के लिए, इस समय के सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से नहीं कह रहा मैं, पास्ट के कह रहा हूँ, इस समय पर तो रिकवरी जल्दी होनी चाहिए। तो 3 से 6 महीने तक आपको अपने पोर्टफोलियो में लॉस दिखता है, ये भी एक रीजन है कि आपको नीचे इन्वेस्ट करना चाहिए। क्यों? क्योंकि रिकवरी उस समय पे अच्छी होती है। अगर आपने ऊपर इन्वेस्ट कर दिया तो शॉर्ट टर्म में आपको काफी लंबे समय तक लॉस दिखेगा और आप ये सोचोगे कि मैं फंस गया। तो इसी वजह से ज्यादातर लोग कहते हैं कि मार्केट नीचे गिरने दो तब इन्वेस्ट करो। लेकिन आप कहते हो कि भाई मैं मार्केट में हूँ 2-3 साल के लिए, ठीक है, तो 2-3 साल के लिए हो तो मार्केट वापस से रिकवर कर लेगी, आपका पैसा बन जाएगा। लेकिन उस केस के अंदर ये मत बोलना भैया कि lumpsum invest कर दिया मेरा पैसा नहीं बन रहा। lumpsum वही इन्वेस्ट करो पैसा जिसकी जरूरत आपको एटलीस्ट 2 से 3 साल तक के लिए नहीं है। पहली चीज, मार्केट में पैसा बनने का उम्मीद बहुत ज्यादा है तो इन्वेस्ट करना चाहिए। मार्केट हमारी सिचुएशन के हिसाब से चल रही है, जो एक हैप्पी फ्लो होता है मार्केट उस कंडीशन के हिसाब से में, तो lumpsum करो, इन्वेस्ट करो, लेकिन तैयार रहो, बीच में करेक्शन आता है मार्केट के अंदर, उस करेक्शन के लिए तैयार रहो, उस करेक्शन से डरना मत, बीच के मत निकल जाना। 2, 4, 5 इवन 10% के करेक्शन के लिए आप तैयार रहो, कभी भी आ सकता है। उसको मार्केट क्रैश मार्केट क्रैश करके मत रखना। SIP कर रहे हो, अपॉर्चुनिटी फंड नहीं है तो अपॉर्चुनिटी फंड बना सकते हो आप धीरे धीरे करके, दो दो हजार करके सेव करके पैसा। अब इन्वेस्ट करने के लिए पैसा नहीं है लेकिन अपॉर्चुनिटी फंड भी नहीं है तो क्या करो, आराम से बैठो, रिलैक्स, चिल, मतलब पैसा डाल दिया ना, जितना पैसा था डाल दिया, नहीं है अपॉर्चुनिटी फंड ठीक है, मार्केट देखेंगे आराम से, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा कुछ नहीं हो रहा कि भाई मार्केट रुकेगी नहीं।
इस बुल रन में वैसा नहीं बना, हो सकता है अगले 5-7 साल बाद दोबारा बुल रन आए तब आपका पैसा बनेगा। तो अगर आपके पास पैसे नहीं है इस समय पे ना, तो समझो मार्केट को। एजुकेशन एक ऐसी चीज़ है जो आपको पैसा बना करके दे देगा, एजुकेशन वेस्ट नहीं होता। तो रिलैक्स करो, बैठो और कोशिश करो कि पैसा कैसे और बना सकते हो, रियल पैसा। एफ एन ओ पे मत जाना गलती से भी, बहुत गंदा फंसोगे। ट्रेडिंग में घुसने की कोशिश मत करना, फंस गया तो लंबा कटोगे। बुल रन में मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होती है, तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना है। तो आई होप समझ आ गया होगा कि एक सही स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है lumpsum की, जिससे आपके 3 से 5% ज़्यादा अच्छे रिटर्न बनेंगे। एक नॉर्मल स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है lumpsum की, जिससे आपके शॉर्ट टर्म में हो सकता है पेन दिखे, लेकिन लॉन्ग टर्म में हर किसी को ऊपर जाना है, चाहे इंसान हो चाहे मार्केट, वो ऊपर ही जाता है। दिनेश जी का कमेंट है, कहना सर मिड कैप में कौन सा बेस्ट है, किसमें इन्वेस्ट करूँ? सर इस समय पे मेरे हिसाब से मोतीलाल ओसवाल मिड कैप के अंदर बढ़िया चल रहा है और अच्छे डिस्काउंट पे मिल रहा है। दूसरा फंड दिखेगा हमें एच डी एफ सी का, वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चल रहा है। तो इनमें से आप कोई भी देख सकते हो। आप बोलोगे भाई क्वांट क्यों नहीं ले रहे, वॉलेटाइल है, मार्केट हाई पे है तो थोड़ा और वॉलेटाइल हो सकता है। तो ये दोनों स्टेबल हैं, अच्छे रिटर्न भी देते हैं, तो इन दोनों को आप देख सकते हो। अगर आपको वॉलेटिलिटी से डर नहीं लगता, सीरियसली बताऊँ तो आप क्वांट को भी देख सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ये जो तीन mutual fund है ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी अच्छे कर रहे हैं, निपॉन का भी काफ़ी अच्छा कर रहा है, एस बी आई मैग्नम भी काफ़ी अच्छा कर रहा है। ये सारे अच्छे mutual funds हैं, इन्होंने लॉन्ग टर्म में पैसा बनाया है। हो सकता है एक आधी साल ना चले, थोड़ा प्रॉब्लम दिखे, लेकिन पैसा बन जाता है। सर सी ए मानवी जी का कमेंट है, कह रही कंटेंट अच्छा, so thank you so much ma'am. कह रही है रिव्यू करना चाहिए। तो मैम कुछ बेसिक चीज़ें, रूल नहीं होता इन्वेस्टिंग में, रूल अपने अ, हर कोई अपने अलग बनाता है, लेकिन एक बेसिक चीज़ है कि अगर आप अपने पोर्टफोलियो को देखोगे आपको क्या दिखेगा, 6 के अंदर आप SIP कर रहे हो, 6 के अंदर आपने lumpsum करा हुआ है और कुछ ऊपर नीचे है, तो ओवरऑल तरीके से आपके पोर्टफोलियो में हो गया बारह परसेंट mutual fund, बारह mutual fund. बारह mutual fund में मैं ये मान लेता हूँ मिनिमम दस परसेंट की ओवरलैपिंग आपको सब में दिखती है। दूसरी चीज़, हर एक mutual fund में मिनिमम चालीस कंपनियां ये भी मान लेते हैं। तो आपको क्या लगता है कि एंड ऑफ द डे, आज की बात नहीं कर रहा, शॉर्ट टर्म में सारे चल रहे हो तो आप पैसा बना रहे हो, सब अच्छा है, लेकिन एंड ऑफ द डे जब मार्केट नीचे जाएगी और एवरेज करोगे आज से आप दस साल का, तो क्या रिटर्न मिलेगा इस पोर्टफोलियो से आपको? मुझे जो लगता है मैक्सिमम और मैक्सिमम लेवल पे बारह से तेरह परसेंट का रिटर्न आएगा। अब आप बोलोगे भाई ऐसा क्यों कह रहे हो? मैम प्रॉब्लम ये है इस mutual fund के साथ कि बहुत सारे mutual funds हैं और कोई mutual fund ऊपर जाएगा, कोई mutual fund नीचे आएगा, तो कोरिलेशन नहीं है mutual funds के अंदर। बहुत ज़्यादा mutual fund है तो कम करो mutual fund को। I I have a question जहाँ पे आ, शायद सम शायद एस से कोई नाम था, उन्होंने पूछा है मेरे से, जिन्होंने बोला था भाई दो तीन mutual fund ही क्यों है, उसके ऊपर मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा बिकॉज क्वेश्चन बहुत अच्छा था उनका, लेकिन उसमें आपको शायद समझ भी आ जाएगा कि ऐसा क्यों कहते हैं नॉर्मली लोग। लेकिन ये mutual fund बहुत ज़्यादा mutual fund है, इसके अंदर से मैं आपको भी ऐसा कुछ भी नहीं बता सकता जो कि आप उसको इम्प्लीमेंट कर पाओ। आपने lumpsum ऑलरेडी काफ़ी लोग, अ, काफ़ी सारे के अंदर करा हुआ है, अच्छे mutual fund में करा है, ऐसा नहीं करा है कि गलत में करा है, लेकिन जिसमें lumpsum करा है आपने उसके अंदर SIP नहीं करी है, वो क्यों नहीं करी है वो नहीं पता। ई एल एस एस में चलो मैं समझ सकता हूँ, आपने एक फ्लेक्सी कैप भी लिया हुआ है, एक लार्ज एंड मिड कैप भी लिया हुआ है, मतलब जो कोरिलेशन है वो बहुत ज़्यादा मिक्स एंड मैच है। तो इसके ऊपर कुछ ही नहीं कर सकते मैम, इसके अंदर से बहुत सारे mutual fund कम होंगे, मेरे को ऐसा लगता है। अब इसको कैसे कर सकते हैं, इसके अंदर आपको समझ आ, आपको बताना पड़ेगा मुझे कि आपका रिस्क एपेटाइट क्या है, आप कितना रिस्क ले सकते हो, कितनी वॉलेटिलिटी मैनेज कर सकते हो, आप कब से इन्वेस्ट कर रहे हो, किस mutual fund के अंदर कितना टाइम हो चुका है इन्वेस्ट करे हुए, आप कितने लंबे समय के लिए सोच रहे हो इन्वेस्ट करने के लिए, वो सारे पॉइंट होंगे तो उसके बाद कुछ कर सकते हैं। इतने सारे mutual funds में से छांटना और बिना ये सारी पॉइंट्स के थोड़ा मुश्किल है मैम। कनिष्क जी का कमेंट आ रहा है, कह रहे हैं कि सर मेरे को तीस हज़ार रुपये के लिए इन्वेस्ट करना है क्वांट मल्टी कैप एसेट के अंदर और क्वांट फ्लेक्सी कैप के अंदर, तो क्या इन्वेस्ट कर देना चाहिए साहब? मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है या मुझे वेट करना चाहिए या कोई और mutual fund है? सर देखिए, आप लार्ज कैप में करना चाहते हो, मैं ये समझ चुका हूँ मल्टी एसेट और फ्लेक्सी कैप को देख करके, तो ये डिपेंड करता है आप कब तक के लिए करना चाहते हो। अगर आपका पॉइंट ऑफ व्यू है कि भाई मैं आठ साल के लिए इन्वेस्ट करूँ या मिनिमम तीन से पाँच साल के लिए इन्वेस्ट करूँ, कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। अब मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है, थोड़े टाइम तक नेगेटिव दिखेगा, मानता हूँ, लेकिन कर दो और भूल जाओ। तीन साल के लिए देखना मत लेकिन पोर्टफोलियो को कि भाई शॉर्ट टर्म में पाँच छः महीने में तो गिर गया, क्योंकि मार्केट करेक्ट होगी, पोर्टफोलियो गिरेगा। सेकंड तरीका ये हो सकता है कि आप कब खरीदो, जब इसके अंदर आपको डिस्काउंट मिले। इसको ना हर चार पाँच दिन में आप देखो कि इंडेक्स के क्या हाल है, निफ्टी फिफ्टी शेयर डाल देना, निफ्टी फिफ्टी रिटर्न डाल देना, शेयर डाल देना, तो निफ्टी फिफ्टी के ना चार्ट आ जाते हैं कि भाई एक दिन, पाँच दिन और दस दिन में क्या परफॉर्मेंस दी है। तो उसके थ्रू आपको ये पता चल जाएगा भाई ये हो सकता है mutual fund भी गिर रहा हो। तो जब आपको ये mutual fund पाँच सात परसेंट गिरा हुआ दिखे ना अपने ऑल टाइम हाई से, मिनिमम पाँच सात परसेंट, तब आप डाल सकते हो, तो आपको थोड़ा सेफ्टी देखने को मिलेगी। लेकिन अगर आप कहते हो भाई साढ़े तीन साल चार साल के अंदर मैंने इन्वेस्ट करना है और थोड़े छोटे टाइम के लिए इन्वेस्ट करना है, ज़्यादा लंबे के लिए नहीं करना है, तो आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं सर, अभी भी कर सकते हो। लेकिन वेट करके करोगे तो थोड़ा करेक्शन मिलेगा, थोड़े अच्छे रिटर्न बनेंगे, अभी करोगे तो थोड़े कम रिटर्न मिलेंगे, शॉर्ट टर्म में प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। पप्पन जी का कमेंट है, कह रहे हैं सर एस डब्ल्यू पी कैसा रहेगा S B I large and mid cap के अंदर? सर बढ़िया रहेगा अगर मार्केट बढ़िया चल रही है। अगर बढ़िया चल रही है ना मार्केट, तो जो लार्ज और मिड कैप के mutual fund है वो शानदार रिटर्न देंगे, आपके एनएवी भी कर बिकेंगे। लेकिन जब मार्केट बढ़िया नहीं चलेगी ना तो यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत दिखेगी। तो इसीलिए जब आप हाइब्रिड फंड की बात करते हो कि एक हाइब्रिड फंड ले लूँ या एडवांटेज फंड ले लूँ, वहाँ पे एक बेनिफिट दिखता है आपको गोल्ड का या बॉन्ड का बेनिफिट दिखता है। उसमें होता क्या बेसिकली, जब भी ये दो साल के अंदर रिटर्न नहीं दिए थे लार्ज कैप, मिड कैप या इक्विटी ने, उस केस के अंदर ना गोल्ड ने और बॉन्ड ने बहुत अच्छे रिटर्न दिए। क्यों ऐसा क्यों हुआ? यहाँ पे कोरिलेशन है, मतलब अगर मेरा इन्फ्लेशन ज्यादा है मार्केट के अंदर, जिस वजह से मार्केट के अंदर ग्रोथ कम है, तो जो रियल टर्म में जो पैसा है उसकी वैल्यू कम है, तो रियल टर्म में आपका एसेट क्या आता है? गोल्ड। गोल्ड का पैसा, गोल्ड की वैल्यू आईएनआर के कंपैरिजन में हाई बढ़ जाती है। गोल्ड कम खरीद पाओगे मतलब गोल्ड का प्राइस बढ़ने लगता है। क्यों? कि रियल करेंसी की वैल्यू कम हो जाती है। ये इस केस के अंदर भी होती है कि जब आप एक्सपोर्ट नहीं कर पाते, बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करते हो, आपका यूएसडी का बैंक में इशू होता है, तब भी आपका आईएनआर गिरता है और गोल्ड बढ़ जाता है। इसलिए आप देखोगे तीन परसेंट के आसपास हमारी जो करेंसी है वो डेप्रिशिएट होती है हर साल।
यूएस के अगेंस्ट, और इसी के आसपास जो हमारा गोल्ड है वो भी रिटर्न देता है। अब अगर आप गोल्ड बॉन्ड लेते हो, सेवरन गोल्ड बॉन्ड लेते हो, तो वहाँ पे तीन परसेंट का आपको नॉर्मल एप्रिसिएशन देखने को मिलता है और उसके बाद दो परसेंट का एक्स्ट्रा रिटर्न देखने को मिलते हैं। अब वहीं पे जो गोल्ड बॉन्ड प्राइसेस होते हैं वो भी आपके बढ़ते हुए दिखते हैं। ऐसा क्यों होता है? मान लो इकोनॉमी है मेरे पास, ठीक है, मैं एक हाई रिस्क इकोनॉमी हूँ, एक हाई रिस्क इकोनॉमी है बिकॉज ग्रोइंग इकोनॉमी है, तो वो क्या बोलेगी, भाई आप मुझे पैसा दो, इन्फ्लेशन ज़्यादा है, लेकिन जो मैं आपसे लोन ले रही हूँ ना, बॉन्ड मतलब एक कंपनी या गवर्नमेंट पैसा ले, उधार ले ली है, उधार ले रही है। तो जब आप पैसा उधार ले रहे हो किसी से तो हाई इंटरेस्ट लोगे, क्यों? क्योंकि भाई मेरा इंटरेस्ट रेट हाई है, अगर मेरे को बाहर से पैसा लाना है तो मुझे नॉर्मल एफडी के पैसे से ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा उसको, तभी वो मुझे लोन देगा, अदरवाइज वो बोलेगा भाई मैं एफडी में इन्वेस्ट कर दूँ, मेरा पैसा ज़्यादा सिक्योर है। तो जब मार्केट गिरी हुई होती है, जब पैसे की वैल्यू कम हो रही होती है, तो गोल्ड और बॉन्ड जो है आपका पोर्टफोलियो बचाते हैं। तो इसीलिए जब आप बैलेंस और एडवांटेज फंड लेते हो, वहाँ पे अगर मार्केट गिर भी जाती है तो आपका एस डब्ल्यू पी अच्छा चलता है, आपके एन ए वी कम बिकती है। डेफिनेटली जब मार्केट बढ़ेगी तो ऐसा नहीं है कि वो आपको लार्ज कैप या मिड कैप के रिटर्न दे देंगे, वो आपको वही बारह तेरह परसेंट के रिटर्न देंगे। लेकिन जब आप सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान को प्लान कर रहे हो तो वहाँ पे आप ग्रोथ पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकते, ये मैं मानता हूँ। अगर ऐसा आप सोच रहे हो तो इस वजह से आपको हाइब्रिड लेना चाहिए। वहीं पे अगर आप कहते हो नहीं मैं रिस्क ले सकता हूँ, मैंने एक बार में जब मार्केट भागेगी तो मैं ज़्यादा पैसा निकालूंगा, जब मार्केट गिरेगी मैं पैसा नहीं निकालूंगा, उस केस में आप लार्ज कैप और स्मॉल कैप भी ले सकते हो सर। नाइस सर का क्वेश्चन है, कहने सर मेरे पोर्टफोलियो में दोनों हैं, बीस साल के लिए होल्ड करना चाहता हूँ, क्या करूँ, प्लीज रिप्लाई करो सर, होल्ड करो। देखो बीस साल के लिए ना कमिटमेंट नहीं करनी चाहिए, मेरा ये मानना है पर्सनली, बीस साल के लिए कमिटमेंट नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जो स्टॉक का जो mutual fund है ना, जो एएमसी कंपनी, उसको भी नहीं पता बीस साल तक वो फंड मैनेजर उनके साथ रहेगा या नहीं रहेगा। अब मान लो जो क्वांट है, अगर आप क्वांट को पहले देखते जब वो एस्कॉट था, तो कोई कहता भाई मैं एस्कॉट में बीस साल तक निवेश करूंगा। अब बीस साल तक तो नहीं चला वो mutual fund, लेकिन जब क्वांट बढ़ना तो क्वांट चल गया। सेम चीज हुई थी एच डी एफ सी के साथ, इनिशियल लेवल पर एच डी एफ सी नहीं चला, लास्ट तीन चार साल से चल रहा है, जबकि मार्केट नहीं चली उस तीन चार साल के अंदर। तो जब आप कहते हो बीस साल की कमिटमेंट है तो ये बहुत बड़ी कमिटमेंट है, आपको फंड मैनेजर को देखना पड़ेगा, इन्वेस्टिंग स्टाइल समझ आती तो ठीक है। हो सकता है mutual fund अच्छे रिटर्न दे रहा हो, लेकिन जो फंड मैनेजर है वो चेंज हो गया हो, तो हो सकता है फ्यूचर में अच्छे रिटर्न ना हो। तो आपको ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेगी। तो बीस साल की कमिटमेंट नहीं है, जब तक फंड मैनेजर पोर्टफोलियो अच्छा काम कर रहा है तो एटलीस्ट चार पाँच साल छः साल के लिए आप डेफिनेटली देख सकते हो। उसके बाद धीरे धीरे करके एनालाइज करेंगे और बीस साल के बाद सर उस समय की जाएगी, लेकिन बीस साल की कमिटमेंट आज देना मुझे नहीं लगता ये सही डिसीजन होता है। चित्रा साहू जी का कमेंट है, कह रहे हैं कि very informative video, appreciate if you could speak, मतलब ये कह रहे हैं कि स्लो बात करोगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, जो कंपैरिजन वाली वीडियो होती है। सो, हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, तो बिल्कुल स्लो की ट्राई करेंगे आगे चल के। मैं प्रतीक जी का कमेंट आ रहा है, कह रहे हैं कि क्या लगता है जो मार्केट आज डाउन है, ये कल की बात करें, बारह घंटा पुराना ये, ये कमेंट आ चुका है, जो कल की मार्केट डाउन है उससे क्या लगता है क्या lumpsum की अपॉर्चुनिटी बनेगी इस वीक के अंदर?
नहीं, आई डोंट थिंक सो। अगर आप मेरे लेवल पे देखोगे, जो मैंने फर्स्ट कमेंट के अंदर बताया था कि मार्केट कितना गिरनी चाहिए, एटलीस्ट पाँच सात दस परसेंट का करेक्शन आपको दिखे तब lumpsum करो। एक सही स्ट्रेटेजी होगी जब आपके पोर्टफोलियो में कम दिखेगा। आप काफी लोग बोलेंगे भाई यहाँ से दस परसेंट बढ़ गया, क्या बढ़ जाएगा? बिल्कुल SIP करते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। SIP का अमाउंट थोड़ा कम कर दो, बढ़ जाएगा, कोई दिक्कत, लेकिन मार्केट नीचे आएगी ऐसा हो ही नहीं सकता कि मार्केट वन साइडेड रैली दे और वापस नीचे आई ना। तो मुझे नहीं लगता। अगर अभी भी आपको लग रहा है कि आप lumpsum कर सकते हो, बिल्कुल करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो आपका investment होराइजन है वो आपको lumpsum करना है। मार्केट करेक्ट होगी दो चार पाँच परसेंट कभी भी करेक्ट हो सकती है, करेक्ट होगी तो अट्ठारह हज़ार उन्नीस हज़ार तक जाते हुए मिलेगी और तब इन्वेस्ट कर सकते हैं lumpsum, कोई दिक्कत नहीं है। बट अभी के लिए भाग करके जाके कि भाई मार्केट में दिक्कत है, देखो सिंपल सी बात है, अगर आप mutual fund में इन्वेस्ट करते हो तो थोड़ा सोचो कि हाँ भाई मेरे को पाँच साल इन्वेस्ट करना तो इन्वेस्ट करूंगा। अगर आप डायरेक्ट स्टॉक में इन्वेस्ट करते हो, आपको एक अच्छा स्टॉक मिल रहा है ना, अंडर वैल्यूड है, जो चला नहीं इतना ज़्यादा, रेवेन्यूज अच्छे हैं उसके, वहां दबा के करो investment, कोई दिक्कत नहीं है। ग्रोथ होनी चाहिए उस स्टॉक के अंदर, वैल्यूएशन कम होना चाहिए, रेवेन्यू ज़्यादा होनी चाहिए, साढ़े तीन चार साल में डबल होनी चाहिए कंपनी, आरओई बीस परसेंट से ऊपर होना चाहिए, आरओसीई बीस परसेंट से ऊपर होना चाहिए, मतलब कम भी हो थोड़ा चलेगा कि कैश होल्ड करा या लैंड कम है चलेगा। प्रमोटर की होल्डिंग अच्छी हो सकती है, एफ I I D I के पास अच्छी होल्डिंग होनी चाहिए। प्रमोटर की होल्डिंग नहीं है तो पब्लिक के अंदर कुछ लोगों के पास मेजर चंक होना चाहिए और एग्जैक्ट पब्लिक जो आपके और मेरे पास शेयर है वो कम होना चाहिए। अगर ये एक मेजर कॉम्बिनेशन मिल जाए ना तो अच्छा चलता है। ये कॉम्बिनेशन कहाँ मिला था? कैपलाइन पॉइंट में ये कॉम्बिनेशन मिला था, H D F C bank में ये कॉम्बिनेशन मिला था, H D F C first bank में ये कॉम्बिनेशन मिला था, एस बी आई कार्ड्स के अंदर ही कॉम्बिनेशन आपको इस समय पे देखने को मिल रहा है। तो ये कुछ ऐसे stocks हैं जिन्होंने एक्चुअली अच्छे रिटर्न बना करके दिए हैं, तो आप ऐसे stocks के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो। कोई भी बाइंग सेलिंग नहीं है, अब तो ये काफ़ी ऊपर जा चुके हैं, इनके ऊपर काफ़ी बार वीडियो बनाई है मैंने। बट अगर आप डायरेक्ट इन्वेस्टिंग करते हो और ऐसा कुछ स्टॉक मिले ना आपको जो चल नहीं रहा because of X Y Z reason, लेकिन ये सारे पॉइंट्स हैं, तो वो ज़्यादातर केसेस में लॉन्ग टर्म में चलता है। इसके अंदर भी मार्केट रिसर्च, प्रमोटर अच्छा होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, नेक्स्ट लेवल ऑफ एनालिसिस है, तो ये सारी चीज़ आप कर सकते हो। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो मुझे आज के लिए पिक करने थे। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.